ओम शांती, मीठे बच्चे, आज की मुरली, 17 जुलाई 2024 दिन बुधवार की संपूर्ण मुरली, मीठे बच्चे इस शरीर को न देख आत्मा को देखो, अपने को आत्मा समझ आत्मा से बात करो, इस अवस्था को जमाना है, यही उची मन्जिल है, प्रशना तुम बच्चे बाप के साथ उपर घर में कब जाएंगे? उत्तर जब अपवित्रता की मात्रा रिंचक भी नहीं रहेगी. जैसे बाप प्योर है, ऐसे तुम बच्चे भी प्योर बनेंगे, तब उपर जा सकेंगे. अभी तुम बच्चे बाप के सम्मुक हो. ज्यान सागर से ज्यान सुन- बाप को नौलिज से खाली कर देंगे, फिर वह भी शान्त हो जाएंगे, और तुम बच्चे भी शान्तिधाम में चले जाएंगे. वहा ज्यान तपकना बंध हो जाता. सब कुछ दे दिया, फिर उनका पाठ है साइलेंस का. ओम शान्ती. शिव भगवानु वाच. जब चेवा आत्मा याद करती हो. परिचय तो मिला है रच्ता बाप से. यह तो जरूर है नंबरवार पुरुशार्थ अनुसार ही याद करते होंगे. सब एकरस याद नहीं करेंगे. यह बहुत सुक्ष्म बात है. अपने को आत्मा समझ दूसरे को भी आत्मा समझें. यह अवस लोग तो कुछ भी नहीं जानते. न जानने कारण सर्वव्यापी कह देते. जिस प्रकार तुम बच्चे अपने को आत्मा समझते हो, बाप को याद करते हो, ऐसे और कोई याद नहीं कर सकते होंगे. कोई भी आत्मा का योग बाप के साथ है नहीं. यह बाते हैं बहुत भाई भाई हैं तो आत्मा को ही देखना चाहिए. शरीर को नहीं देखना चाहिए. यह बहुत बड़ी मन्जिल है. बहुत हैं जो बाप को कभी याद भी नहीं करते होंगे. आत्मा पर मैल चड़ी हुई है. मुख्य आत्मा की ही बात है. आत्मा ही अब तमो प्रधान बनी ह जो सतो प्रधान थी यहां आत्मा में ज्ञान है ज्ञान का सागर परमात्मा ही है तुम अपने को ज्ञान सागर नहीं कहेंगे तुम जानते हो हमको बाबा से पूरा ही ज्ञान लेना है वह अपने पास रखकर क्या करेंगे अविनाशी ज्ञान रतनों का धन तो बच्चों को देना ही है बच्चे नंबरवार पुरुशार्थ अनुसार उठाने वाले हैं जो जास्ती उठाते हैं वही अच्छी सर्विस कर सकते हैं बाबा को ज्यान सागर कहा जाता है वह भी आत्मा तुम भी आत्माएं तुम आत्माएं सारा ज्यान ले लेती हो जैसे वह एवर प्योर है तुम भी एवर प्योर बनेंगे फिर जब अपवित्रता की रिंचक भी नहीं रहेगी तब उपर चले जाएंगे बाप याद के यात्रा की युगती सिखलाते हैं यह तो जानते हैं सारा दिन याद नहीं रहती है यहां तुम बच्चों को बाप सम्मुख बैठ समझाते है और बच्चे तो सम्मुख नहीं सुनते मुर्ली पढ़ते हैं यहां तुम सम्मुख हो अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो और ज्यान भी धारन करो हमको बाप जैसा समपुर्ण ज्यान सागर बनना है फुल नॉलेज समझ जाएंगे तो जैसे की बाप को नॉलेज से खाली कर देंगे फिर वह शान्थ हो जाएंगे ऐसे नहीं उनके अंदर ज्ञान तपकता होगा सब कुछ दे दिया फिर उनका पाट रहा साइलेंस का जैसे तुम साइलेंस में रहेंगे तो ज्ञान थोड़े ही टपकेगा यह भी बाप ने समझाया है आत्मा संसकार ले जाती है कोई सन्यासी की आत्मा होगी तो छोटेपन में ही उनको शास्त्र कंठ हो जाएंगे फिर उनका नाम बहुत हो जाता है अब तुम तो आए हो नई दुनिया में जाने लिए वहा तो ज्ञान के संसकार नहीं ले आ सकते यह संसकार मर्ज हो जाते हैं बाकी आत्मा को अपनी सीट लेनी है नंबरवार पुरुशार्थ अनुसार फिर तुम्हारे शरीरों पर नाम पढ़ते हैं शिवबाबा तो है ही निराकार कहते हैं मैं इन आरगंस का लोन लेता हूँ वह तो सिर्फ सुनाने ही आते हैं वह कोई का ज्यान सुनेंगे नहीं क्योंकि स्वय ज्यान का सागर है न सिर्फ मुख द्वारा ही वह मुख्य काम करते हैं आते ही हैं सब को रास्ता बताने, बाकी सुन कर क्या करेंगे? वह सदैव सुनाते ही रहते हैं कि ऐसे ऐसे करो, सारे जहाड का रास सुनाते हैं. तुम बच्चों की बुद्धी में है कि नई दुनिया तो बहुत छोटी होगी यह पुरानी दुनिया तो कितनी बड़ी है सारी दुनिया में कितनी लाइट जलती है लाइट द्वारा क्या-क्या होता है वहाँ तो दुनिया भी छोटी, लाइट भी थोड़ी होगी जैसे एक छोटा सा गाव होगा अभी तो कितने बड़े बड़े गाव है वहाँ इतने नहीं होंगे थोड़े मुख्य मुख्य अच्छे रास्ते होंगे पांच तत्व भी वहाँ सतो प्रधान बन जाते हैं कभी चंचलता नहीं करते सुखधाम कहा जाता है उसका नाम ही है हेवन आगे चल कर तुम जितना नस्दीक आते रहेंगे उतना वृद्धी को पाते रहेंगे बाप भी साक्षातकार कराते रहेंगे फिर उस समय लड़ाई में भी लशकर की अथवा एरोपलेन आदी की दरकार नहीं रहेगी वह तो कहते हम यहां बैठे सब को खत्म कर सकते हैं फिर यह एरोपलेन आदी थोड़े ही काम में आएंगे फिर यह चंद्रमा आदी में पलाट आदी देखने भी नहीं जाएंगे यह सब फाल्तु साइन्स का घमंड है कितना शो कर रहे हैं ज्यान में कितनी साइलेंस है इसको इश्वरिय डात देन कहते हैं साइन्स में तो हंगामा ही हंगामा है वह शान्ती को जानते ही नहीं तुम समझते हो विश्व में शान्ती तो नई दुनिया में थी वह है सुखधाम अभी तो दुखशान्ती है यह भी समझाना है तुम शान्ती चाहते हो कभी अशान्ती हो ही नहीं वह तो है शान्तिधाम और सुखधाम में स्वर्ग तो सब चाहते हैं, भारतवासी ही वैकूंट स्वर्ग को याद करते हैं, और धर्म वाले वैकूंट को याद नहीं करते, वह सिर्फ शान्ती को याद करेंगे, सुख को तो याद कर न सकें, लौ नहीं कहता, सुख को तुम ही याद करते हो, इसलिए पुकारते हो, हम दूख से लिबरेट करो आत्माएं असुल शान्तिधाम में रहने वाली है यह भी कोई जानते थोड़े ही है बाप समझाते हैं तुम बेसमच थे कब से बेसमच बने 16 कला से 12 से 14 कला बनते जाते माना बेसमच बनते जाते अभी कोई कला नहीं रही है कानफरिंस करते रहते हैं स्त्रियों को दुख क्यों है अरे दुख तो सारी दुनिया में है अथा दुख है अब विश्व में शान्ति कैसे हो अब तो धेर के धेर धर्म है सारे विश्व में शान्ति तो अब हो न सके सुख को तो जानते ही नहीं तुम बच्चिया बैठ समझाएंगी इस दुनिया में अनेक प्रकार के दुख हैं, अशान्ती हैं। जहां से हम आत्माएं आई हैं, वह है शान्तिधाम और जहां यहां आदि सनातन देवी देवता धर्म था, वह था सुख धाम। आदि सनातन हिंदू धर्म नहीं कहेंगे, आदि माना प्राचीन, वह तो सत्युग में था, उस समय सब पवित्र थे, वह है ही निर्विकारी दुनिया, विकार का नाम नहीं। पहले फले तो निर्विकारी इपना चाहिए न इसलिए बाप कहते हैं, मीठे मीठे बच्चों, काम पर जीत पहनों। अपने को आत्मा समझो, अभी आत्मा अपवित्र है, आत्मा में खाद पड़ी है, तब जेवर भी ऐसे बने हैं। आत्मा पवित्र तो जेवर भी पवित्र होगा, उनको ही वाइसलिस वर्ड कहा जाता है। 84 जन्म भी मनुष्य लेते हैं, सीधी दिखानी है कि तमो प्रधान बनते हैं, तो हिंदू कह देते हैं, देवता कह न सकें क्योंकी पतित हैं। द्रामा में यह राज है ना, नहीं तो हिंदू धर्म कोई है नहीं। आदि सनातन हम ही देवी देवता थे, भारत ही पवित्र था, अब अपवित्र है। तो अपने को हिंदू कहलाते हैं। हिंदू धर्म तो कोई ने स्थापन किया नहीं है। यह बच्चों को अच्छी रीती धारण कर समझाना है। आजकल तो इतना टायन भी नहीं देते हैं। कम से कम आधा घंटा दें तब वाइंट सुनाई जाएं। वाइंट तो धेर हैं। फिर उनसे मुख्य मुख्य सुनाई जाती हैं। पढ़ाई में भी जैसे जैसे पढ़ते जाते हैं। तो फिर हलकी पढ़ाई अल्फ बे आदी थोड़े ही याद रहती है। वह भूल जाती है। तुमको भी कहेंगे अभी तुम्हारा ज्यान बदल गया है। अरे पढ़ाई में उपर चड़ते जाते हैं तो पहली पढ़ाई भूलती जाती है न। बाप भी हमको नित्य नई-नई बाते सुनाते हैं। पहले हलकी पढ़ाई थी, अब बाप गुहिय गुहिय बाते सुनाते रहते हैं। ज्यान का सागर है न। सुनाते सुनाते फिर पिछाडी में दो अक्षर कह देते अल्फ को समझा तो भी काफी है। अल्फ को जानने से बे को जान ही लेंगे। इतना सिर्फ समझाओ तो भी ठीक है। जो जास्ती ग्यान नहीं धारन कर सकते वह उँच पद भी पा नहीं सकते। पास विद ओनर हो न सकें। करमातीत अवस्था को पा न सकें। इसमें बड़ी महंत चाहिए। याद की भी महंत है। ज्यान धारन करने की भी महंत है। दोनों में सब होशियार हो जाएं सो भी तो हो न सकें। राजधानी स्थापन हो रही है। सब नर से नारायन कैसे बनेंगे। इस गीता पाठशाला की एम ओबजेक्ट तो यह है। वही गीता ज्यान है। वह भी कौन देते हैं। यह तो सिवाए तुम्हारे कोई जानते ही नहीं। अभी है कब्रिस्तान फिर परिस्तान होने का है। अभी तुम्हें ज्यान चिता पर बैठ पुजारी से पूज्य जरूर बनना है। साइंस वाले भी कितने होशियार होते जाते हैं। इन्वेंशन निकालते रहते हैं। भारतवासी हर बात का अकलव वहां से सीख कर आते हैं। वह भी पिछाडी में आएंगे तो इतना ज्यान उठाएंगे नहीं। फिर वहां भी आकर यही इंजिनेरिंग आदी का काम करेंगे। राजारानी तो बन न सके, राजारानी के आगे सर्विस में रहींगे। ऐसी ऐसी इन्वेंशन निकालते रहेंगे। राजारानी बनते ही हैं सुख के लिए। वहां तो सब सुख मिल जाने हैं। तो बच्चों को पुरूशार्थ पूरा करना चाहिए। फुल पास होकर करमातीत अवस्था को पाना है जल्दी जाने का ख्याल नहीं आना चाहिए अभी तुम हो इश्वरिय संतान बाप पढ़ा रही है यह मिशन है मनुश्यों को चेंज करने की जैसे बौध्धियों की क्रिश्चियन की मिशन होती है न क्रिश्चियन की भी रास मिलती है उन्हों के लेंदेन का भी बहुत कनेक्शन है जो इतनी मदद करते हैं उनकी भाषा आदी छोड़ देना यह भी एक इंसल्ट है वह तो आते ही पीछे है न बहुत सुख न बहुत दुख उठाते सारी इन्वेंशन वे लोग निकालते हैं यहां भल कोशिश करते हैं परंतु एक्यूरिट कभी बना नहीं सकेंगे विलायत की चीज अच्छी होती है ओनेस्टी से बनाते हैं यहां तो डिस्नेस्टी से बनाते हैं अथा दुख हैं सबके दुख दूर करने वाला एक बाप के सिवाए और कोई मनुष्य हो न सके भल कितनी भी कानफरेंस करते हैं विश्व में शान्ती हो, धक्का खाते रहते हैं सिर्फ माताओं के दुख की बात नहीं यहां तो अनेक प्रकार के दुख है सारी दुनिया में जगडे मारा मारी की ही बात है पाई पैसे की बात पर मारा मारी कर देते हैं वहां तो दुख की बात नहीं होती यह भी हिसाब निकालना चाहिए लडाई कभी भी शुरू हो सकती है भारत में रावन जब से आता है तो पहले फले घर में लड़ाई शुरू होती है जुदा जुदा हो जाते हैं आपस में लड़ मरते हैं फिर बाहर वाले आते हैं पहले ब्रिटिश थोड़े ही थे फिर वह आकर बीच में रिश्वत आदी देकर अपना राज्य कर लेते हैं कितना रात दिन का फिक है? नया कोई भी समझ न सके नई नौलेज है ना, जो फिर प्रायत लोप हो जाती है बाप नौलेज देते हैं, फिर वह गुम हो जाती है यह एक ही पढ़ाई, एक ही बार, एक ही बाप से मिलती है आगे चल तुम सबको साक्षातकार होते रहेंगे कि तुम यह बनेंगे परन्तु उस समय कर ही क्या सकेंगे? उन्नती कोपा नहीं सकेंगे रिजल्ट निकल चुकी फिर ट्रांसफर होने की बात हो जाएगी फिर रोएंगे, पीटेंगे हम बदली हो जाएँगे नई दुनिया के लिए तुम में हंत करते हो, जल्दी चारों तरफ आवाज निकल जाए फिर आपे ही सेंटर्स पर भागते रहेंगे परन्तु जितना देरी होती जाएगी, तु लेट होते रहेंगे फिर कुछ जमा नहीं होगा पैसे की दरकार नहीं रहेगी तुमको समझाने लिए यह बैज ही काफी है यह ब्रह्मा सो विश्नु, विश्नु सो ब्रह्मा यह बैज ऐसा है जो सब शास्त्रों का तंत सार इसमें है बाबा बैज की बहुत महिमा करते हैं वह समय आएगा जो यह तुम्हारे बैज सब नहीं नों पर रखते रहेंगे मनमना भव इसमें है, मुझे याद करो तो यह बनेंगे फिर यही 84 जन्म लेते हैं पुनरजन्म न लेने वाला एक ही बाप है अच्छा मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते धार्णा के लिए मुख्यसार एक याद की मेहंत और ज्ञान की धार्णा से करमातीत अवस्था को पाने का पुरुशार्थ करना है ज्ञान सागर की संपूर्ण नौलेज स्वयम में धारण करनी है दो आत्मा में जो खार पड़ी है उसे निकाल संपूर्ण वाइसलेस बनना है क्रिंचक मात्र भी अप्वित्रता का अंश न रहे हम आत्मा भाई-भाई है यह अभ्यास करना है वर्दान समय और संकल्प रूपी खजाने पर अटेंशन दे जमा का खाता बढ़ाने वाले पद्मापदमपती भव वैसे खजाने तो बहुत हैं लेकिन समय और संकल्प विशेश इन दो खजानों पर अटेंशन दो हर समय संकल्प श्रिष्ट और शुब हो तो जमा का खाता बढ़ता जाएगा इस समय एक जमा करेंगे तो पदम मिलेगा हिसाब है एक का पदम गुना करके देने की यह बैंक है इसलिए क्या भी हो त्याग करना पड़े तपस्या करनी पड़े निर्मान बनना पड़े कुछ भी हो जाएग इन दो बातों पर अटेंशन हो तो पदमापदमपती बन जाएंगे स्लोगन मनोबल से सेवा करो तो उसकी प्रालब्ध कई गुना ज्यादा मिलेगी